नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि कैसे आप एनएससी स्कीम में इन्वेस्ट करके पाँच साल के टर्म में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट प्राप्त कर सकते हैं। उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जब आप एनएससी में एक लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो आपको उसमें सबसे ज़्यादा चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपया ब्याज मिलता है, जो कि एम I S, senior citizen और फाइव ईयर टी डी से भी ज़्यादा ब्याज होता है। एनएससी में बस एक ही डिसएडवांटेज था कि उसका लॉक इन पीरियड जो होता है वो पूरे पाँच सालों के लिए होता है, यानी कि आप उसको प्री मेच्योर विड्रॉ नहीं कर सकते थे। लेकिन आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कैसे आप सीनियर सिटीजन का स्कीम को आरडी के साथ लिंक करके एनएससी से भी ज़्यादा ब्याज प्राप्त कर सकते हैं। और इस स्कीम में आपका कोई लॉक इन पीरियड भी नहीं रहेगा, यानी कि जब भी आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी तब आप इस पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं। दोस्तों सीनियर सिटीजन का ब्याज दर है आठ दशमलव दो प्रतिशत और आरडी का जो वर्तमान में ब्याज दर है वो छः दशमलव सात प्रतिशत है। क्या दोनों स्कीम को लिंक करने से क्या आपको चौदह दशमलव नौ प्रतिशत ब्याज मिलेगा या उससे कम ब्याज मिलेगा या उससे ज़्यादा ब्याज मिलेगा? इन सभी बातों को हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसके अलावा हम आपको यह भी बताएंगे कि आप जो है SCSS scheme को कैसे आरडी के साथ लिंक कर सकते हैं, कैसे आरडी के साथ एक ही पैसे से उसको इन्वेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद हम आपको कंपैरिजन करके भी बताएंगे कि पाँच साल के स्कीम में अगर आप सीनियर सिटीजन और आरडी को लिंक करते हैं तब कितना इंटरेस्ट मिलेगा, और अगर आप पैसे इन्वेस्ट करेंगे तो कितना मिलेगा, और बाकी अन्य फाइव ईयर का जो भी स्कीम है उसमें आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा। तो जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि सीनियर सिटीजन का जो टेन्योर है वो पाँच सालों का है और आरडी का भी टेन्योर जो है वो भी पाँच सालों का है। और सीनियर सिटीजन का जो वर्तमान में ब्याज दर चल रहा है वो आठ दशमलव दो प्रतिशत है। तो अगर आप एक लाख रुपया सीनियर सिटीजन स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं तो जो क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलेगा वो मिलेगा आपको दो हज़ार पचास रुपये। और अगर आप तीन लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं सीनियर सिटीजन में तो जो क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलेगा यानी छः हज़ार एक सौ पचास रुपये मिलेगा, यानी कि प्रत्येक महीने आपको दो हज़ार पचास रुपये मिलेगा इंटरेस्ट। तीन लाख रुपया एग्जाम्पल इसलिए ले रहे हैं दोस्तों क्योंकि आपको समझने में आसानी हो और हम उसको तीन से जो है उसको डिवाइड कर सके तो आसानी से इंटरेस्ट प्राप्त हो। तो दो हज़ार पचास रुपया यानी कि इंटरेस्ट मिलेगा मंथली मंथली हमको। दो हज़ार पचास रुपये जो मंथली इंटरेस्ट मिल रहा है उसी मंथली इंटरेस्ट को अगर हम लोग आरडी में जमा कर देते हैं, RD Scheme में इन्वेस्ट कर देते हैं, तब उसमें आपको जो है ज़्यादा इंटरेस्ट प्राप्त होगा सीनियर सिटीजन से। अगर आप ऐसे डायरेक्टली सीनियर सिटीजन में इन्वेस्ट करते हैं तीन लाख तो उससे ज़्यादा इंटरेस्ट प्राप्त होगा अगर आप सीनियर सिटीजन के इंटरेस्ट को आरडी में इन्वेस्ट करते हैं तो। तो कितना इंटरेस्ट प्राप्त होगा इसको जानने के लिए दोस्तों हम लोग पोस्ट इन्फो ऐप का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप दो हज़ार पचास रुपया आरडी में महीने महीना जमा करते हैं तो पाँच सालों में आपको कुल इंटरेस्ट मिलेगा एक लाख छियालीस हज़ार तीन सौ, यानी कि एक लाख तेईस हज़ार रुपया आपका जमा होगा और तेईस हज़ार तीन सौ रुपया इंटरेस्ट मिलेगा। वीडियो में आगे दोस्तों हम लोग कंपैरिजन करके देखेंगे कि कौन से स्कीम में आपको कितना ब्याज मिल रहा है और सीनियर सिटीजन के साथ आरडी को इन्वेस्ट करने पे कितना ब्याज मिल रहा है। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए।
कंपैरिजन करके देखते हैं दोस्तों, अगर प्रिंसिपल अमाउंट तीन लाख होता है तो सीनियर सिटीजन में अगर आप सिर्फ इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें आपको आठ दशमलव दो प्रतिशत ब्याज मिलता है और जो मैच्योरिटी अमाउंट मिलेगा वो चार लाख तेईस हज़ार रुपया मिलेगा एट पॉइंट टू परसेंट के हिसाब से। एनएससी में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तीन लाख तो उसमें जो आपको सिंपल इंटरेस्ट टर्म में प्राप्त होगा वो eight point nine eight percent interest rate प्राप्त होगा और जो टोटल मैच्योरिटी अमाउंट प्राप्त होगा वो चार लाख चौंतीस हज़ार सात सौ रुपये प्राप्त होगा। ये जो इंटरेस्ट रेट बता रहा हूँ दोस्तों वो सिंपल इंटरेस्ट टर्म में है, क्योंकि सीनियर सिटीजन में आपको सिंपल इंटरेस्ट मिलता है, उसमें आपको कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं दिया जाता है। लेकिन अगर सीनियर सिटीजन स्कीम को आरडी के साथ इन्वेस्ट करते हैं तो आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो नौ दशमलव सात पाँच प्रतिशत मिलेगा। इसमें आपको सीनियर सिटीजन का एट पॉइंट टू और आरडी का सिक्स पॉइंट सेवन जोड़ के फोर्टीन पॉइंट नाइन परसेंट इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, इसमें आपको नाइन पॉइंट सेवन परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा और जो कुल मैच्योरिटी वैल्यू मिलेगा वो चार लाख छियालीस हज़ार तीन सौ रुपया। यानी कि डायरेक्ट अगर आप सीनियर सिटीजन में इन्वेस्ट करते हैं तो चार लाख तेईस हज़ार आपको मिलेगा। अगर आप उतना ही पैसा एनएससी में रखेंगे तो चार लाख चौंतीस हज़ार सात सौ मिलेगा। और अगर आप सीनियर सिटीजन और आरडी को एक साथ इन्वेस्ट करेंगे तो उसी पैसे में आपको तीन लाख रुपये में ही आपको चार लाख छियालीस हज़ार तीन सौ मिलेगा। यानी कि तीन लाख पे आपको लगभग तेईस हज़ार का फायदा होगा अगर आप सीनियर सिटीजन को आरडी के साथ इन्वेस्ट करते हैं तो। और साथ में दोस्तों इसमें एक बेनिफिट भी है कि इसमें आपका कोई लॉक इन पीरियड नहीं होता, आप जब चाहे जब क्लोज कर सकते हैं। और ये जो सीनियर सिटीजन और आरडी की एक साथ लिंक करने की जो फैसिलिटी है ये ऑटोमेटिक फैसिलिटी है, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। सीनियर सिटीजन का इंटरेस्ट आपके सेविंग्स अकाउंट में आएगा और सेविंग्स अकाउंट से ऑटो डिडक्ट होकर मंथली मंथली आरडी में क्रेडिट हो जाएगा। यहाँ पे आपको एसआई की फैसिलिटी मिल जाती है, तो इसमें आपको महीने महीने जाके पोस्ट ऑफिस में जमा करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। इसमें कुछ ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि सीनियर सिटीजन जो है वो साठ साल से ज़्यादा उम्र वाले व्यक्ति ही खोल सकते हैं। साठ साल से जिनकी आयु कम रहे वो उसमें इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं। अगर कोई रिटायर्ड एम्प्लॉय है, उनकी आयु पचपन साल से ज़्यादा हो चुकी है, तब वो इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी कुछ नियम एवं शर्तें हैं। अगर डिफेंस एम्प्लॉय हैं और वो रिटायर हो चुके हैं तो पचास साल से ज़्यादा उम्र के हैं तो भी वो इन्वेस्ट कर सकते हैं। हालांकि इसके लिए भी कुछ नियम एवं शर्तें हैं। सीनियर सिटीजन के बारे में दोस्तों हमने पहले से भी एक डिटेल वीडियो बना कर रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें सीनियर सिटीजन के बारे में पूरा विस्तार से समझाया गया है कि कौन कौन लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं, उसके लिए क्या क्या नियम शर्तें हैं, उन सारी बातों को मैंने उसमें विस्तार से समझाया है। और सीनियर सिटीजन का जो मैक्सिमम डिपॉजिट लिमिट है वो भी तीस लाख ही है, यानी कि एक पर्सन जो है वो तीस लाख रुपए से ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकता है। तो ये थे दोस्तों सीनियर सिटीजन और आरडी को लिंक करने के स्कीम। आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ताकि वो भी इस स्कीम का फ़ायदा उठा सके और वो भी ज़्यादा ब्याज प्राप्त कर सके।